मेरे ख्याल से कभी भी
No, uh, some grand of love, this and that.
प्यार का कोई बड़ा दिखावा नहीं किया गया।
It was just a
वो रिश्ता तो वैसे भी था ही।
relationship.
ये बात तो वैसे भी तय थी कि हम उनकी जिंदगी में सबसे ज्यादा अहमियत रखते हैं।
Granted, we are
तो हमने ये कभी नहीं सोचा कि ओ वो हमें प्यार करती हैं, हमारा ख्याल रखती हैं, ऐसे विचार कभी नहीं आए।
oh, she loves us, care about never came.
उनका पूरा जीवन मानो बस यही है।
All her life,
उनके जीवन में बस हम ही अहमियत रखते थे।
mattered just us.
उन्होंने हमें इस कवच में रखा और
And I think
मेरे ख्याल से उस समय ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण था। और जैसा कि मैंने पहले भी बहुत बार कहा है, घर में हर चीज वो अपने हाथों से बनाती थी।
house,
खाना पकाने से लेकर कढ़ाई, बुनाई और स्टिचिंग तक
drapes and stitching things, her work, her all over the house, without saying a word.
सब कुछ उनका बनाया हुआ था। पूरे घर में उनकी छाप थी। एक भी शब्द कहे बिना वो छाप बस हर जगह मौजूद थी।
I remember
मुझे याद है जब हम किसी दूसरी जगह जाते थे, हमारे घर में हमेशा हर तकिए की खोल पर, हर चादर पर कढ़ाई होती थी।
to other places, every pillowcase, every everything is embroidered, you know, something would have done went out places.
उन्होंने हर चीज पर कुछ ना कुछ कढ़ाई कर रखी थी। अगर हम किसी दूसरी जगह जाते थे और सोने से पहले अगर उन्होंने देखा कि तकिए का खोल बिल्कुल कोरा या सफेद है, तो वो कहती, बच्चे कोरे तकिए पर कैसे सोएंगे?
White pillowcase on an empty pillowcase, and within five minutes, small parrot,
और वो बस पांच मिनट में एक छोटा सा तोता बना देती थीं। मुझे अभी भी वो हरे तोते अच्छी तरह से याद हैं, क्योंकि उस तोते को देखते हुए मैं सो जाता था।
so well, because just fall asleep. I, I… those parrots so strong, or a little five-petal flower, which used to be,
वो तोते अभी भी मेरे दिमाग में बसे हुए हैं। या फिर वो छोटा सा पांच पंखुड़ियों वाला फूल, जो कि मुझे नहीं पता कि उसे, मैं सारे नाम भूल गया हूं।
I don't know what, there used to be anchor threads, brand threads, which used to be like this in a,
उन दिनों एंकर ब्रांड के धागे आया करते थे, कुछ इस तरह आते थे। जब आप उनसे सिलाई करें तो जैसे एक जगह गुलाबी रंग है तो दूसरी जगह से थोड़ा लाल होगा।
place, another place you know, you stitching,
मुझे यकीन है कि वो चीज़ें आज भी मिलती होंगी, पर मैंने काफ़ी समय से देखी नहीं है।
those things should be there. So I, I'm just looking at the five-petal flower, I'm dozing off, and it's largely three petals are two petals are reddish, and my mind is the heavens is like this, why?
तो मैं बस उस पांच पंखुड़ी वाले फूल को देख रहा हूं और मुझे नींद आ रही है। और वो ज़्यादातर गुलाबी है। तीन पंखुड़ी गुलाबी हैं, दो थोड़ी सी लाल हैं। और मेरा दिमाग सोच रहा है कि ये ऐसा क्यों है, क्यों?
You know, I remember these things so well.
मुझे ये चीज़ें बहुत अच्छे से याद हैं।
I'm talking when I'm like,
ये तब की बात है जब मैं चार पाँच साल का था।
I'm just thinking, why is it
मैं बस सोच रहा हूं कि ये दो साथ वाली पंखुड़ियां लाल क्यों हैं, जबकि बाकी तीनों गुलाबी हैं।
two petals become red, another three
मैंने वो धागा देखा है, मैंने उसके साथ हर तरह के काम किए हैं।
thread, I've, you know, done all kinds of things. When I look at become together, my mind is
धागे में रंग के पैटर्न्स के हिसाब से तो ये इतने करीब नहीं होने चाहिए। मेरे दिमाग में तो इन सभी छोटी छोटी चीज़ों ने उनके बनाए खाने के हम गुलाम थे। चाहे हम जहाँ भी जाते, अगर हमें किसी शादी या पार्टी या कहीं और भी ले जाया जाता तो वहाँ हम खाना खाने का नाटक करते और फिर घर आकर जम के खाना खाते, क्योंकि उनके बनाए खाने का कोई जवाब ही नहीं था, वो इतना बढ़िया था। पता नहीं, ये कोई बहुत लाड़ प्यार से भरा हुआ रिश्ता नहीं था, वो बस हमेशा वैसे ही मौजूद था।
Loving relationship. It was just there.
उनके बिना आप जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते, बस।
Life without her, that's all. It's just there, the time there.
वो हमेशा वहाँ थी। कभी ऐसा नहीं होता कि वो ना हो। मुझे लगता है कि आज आर्थिक कारणों से महिलाएँ घर से बाहर कदम रख रही हैं।
Today, out of their homes,
मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं कर रहा, पर एक बच्चे के लिए जब वो घर आता है, घर में कोई नहीं है, वो खुद ही ताला खोलकर अंदर आता है, ठंडा खाना खाता है और वहाँ बैठ जाता है।
comes home, he opens his own lock, inside and eats This is
पश्चिमी देशों में अधिकतर बच्चों का यही नसीब है और दुर्भाग्य से यही किस्मत भारत के अधिकतर शहरी बच्चों की भी होती जा रही है। बस इतना ही कि जब आप घर आते हैं तो वो आपका बैग लेती हैं और आपसे पूछती हैं कि आज क्या हुआ और वो आप जूते पहनकर ही घर में दौड़ लगाना चाहते हैं, पर वो आपके जूते उतार देती हैं। ये कोई साधारण बात नहीं है। ये जीवन को बदल देने वाली बातें हैं।
These are truly life-transforming acts.
ये वाकई जीवन को बदल देने वाली बातें हैं। मेरे ख्याल से कई तरीकों से मैं जो हूँ, उसका दूसरा आयाम बहुत अलग है, पर एक इंसान के तौर पर जो मैं हूँ, मुझे लगता है कि उनका बहुत गहरा प्रभाव रहा है, बिना एक भी शब्द बोले भी, सिखाना नहीं, समझाना नहीं। मेरे पिताजी हमेशा मुझसे बात करके तरह तरह की चीजें समझाने की कोशिश किया करते थे, तुम्हें ऐसा बनना है, नहीं तुम वैसे बन जाओगे। उनमें से कुछ भी मेरे दिमाग में नहीं टिका।
But
मगर वो चुपचाप एक भी शब्द बोले बिना, मुझे लगता है उन्होंने मुझ पर एक गहरा प्रभाव डाला, बहुत गहरा प्रभाव।